हेलो गाइस, स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Horticulture Department में कुछ नई वैकेंसीज निकाली गई हैं। डिटेल्स में आपको बताएंगे टोटल कितनी वैकेंसीज हैं और क्या एलिजिबिलिटी वगैरह इसकी रहने वाली है, लास्ट डेट कब है, इसके फॉर्म्स की फ़ी कितनी है। आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस करें। गाइस, ये नोटिफिकेशन निकाला गया है Delhi subordinate service selection board की तरफ से। इसके ऑनलाइन फॉर्म फॉर्म जो है वो नाइन ऑफ जनवरी 2024 से स्टार्ट हो चुके हैं। उसकी लास्ट डेट जो रहने वाली है वो सेवन ऑफ फेब 2024 रहने वाली है। ये जो पोस्टें रहने वाली हैं ये सेक्शन सेक्शन ऑफिसर की रहने वाली हैं Horticulture Department में। यहाँ पे जो नेम ऑफ द पोस्ट मैंने आपको बता दिया, ठीक है, ये सेक्शन ऑफिसर की पोस्टें हैं हॉर्टिकल्चर। उसके बाद डिपार्टमेंट जो रहने वाला है यहाँ पे दो डिपार्टमेंट्स में है, municipal corporation of Delhi, new Delhi municipal corporation. यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो 108 वैकेंसीज टोटल रहने वाली है। अगर हम बात करें सेक्शन ऑफिसर्स की तो यहाँ पे 89 वैकेंसीज टोटल रहने वाली हैं। उसके बाद section officer horticulture new Delhi municipal council की यहाँ पे जो टोटल वैकेंसीज है वो 19 रहने वाली हैं। टोटल वैकेंसीज अगर हम बात करें तो 108 वैकेंसीज टोटल रहने वाली हैं। तो गाइज आपको जो वेबसाइट्स जिस पे आपको फॉर्म अपना भरना है D triple S B online dot N I C dot in पे जाके अपना फॉर्म आप भर सकते हो, ठीक है। आपका फॉर्म सिर्फ ऑनलाइन ही एक्सेप्ट होगा, बाकी और किसी मूड से आप फॉर्म अपना अप्लाई करते हो, फॉर एग्जांपल अगर आप पोस्ट करते हो अपनी डिटेल्स तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। फॉर्म की फ़ी की अगर हम बात करें तो हंड्रेड रुपीज़ फॉर्म की फ़ी रहने वाली है, ठीक है। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो या फिर जो है वो आ, बाकी अगर हम बात करें तो वुमेन की, एससी की, एसटी कैटेगरी की कोई भी यहाँ पे फ़ी नहीं रहने वाली, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है ये फॉर्म, ठीक है। सिर्फ जो फ़ी है वो जनरल मेल्स कैंडिडेट्स के लिए ओनली रखी गई है, ठीक है। हंड्रेड रुपीज़ ओनली फ़ी आपको देनी है, ठीक है। Then हम बात करें तो इसकी एलिजिबिलिटी की, ये कैटेगरी वाइज अलग अलग पोस्टें हैं, मैं यहाँ पे आपको डिटेल्स में बता देता हूँ कौन सी कैटेगरी में कितनी पोस्टें हैं। अगर हम बात करें जनरल कैटेगरीज की तो यहाँ पे सेक्शन ऑफिसर की 40 वैकेंसीज रहने वाले हैं, ओबीसी की 25 हैं, एससी की 13 है, यहाँ पे एसटी की 6 वैकेंसीज हैं, ईडब्ल्यूएस की 5 वैकेंसीज टोटल रहने वाली हैं। ये है municipal corporation of Delhi departments में टोटल 89 वैकेंसीज। उसके बाद न्यू दिल्ली म्यूनसिपल काउंसिल में यहाँ पे जो टोटल है, यहाँ पे यूआर की यहाँ पे जनरल की 2 वैकेंसीज हैं, ओबीसी की 8 हैं, एससी की 4 हैं, एसटी की 2 हैं और ईडब्ल्यूएस की 3 वैकेंसीज यहाँ पे रहने वाली हैं। जो पे लेवल आपको मिलने वाले हैं वो 6 पे लेवल यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। Then अगर हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी की, क्वालिफिकेशंस की, तो आपके पास जो है वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में जो है वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की आपके पास डिग्री होनी चाहिए या फिर आपके पास बीएससी होनी चाहिए और बॉटनी आपका सब्जेक्ट जो है वो आना चाहिए एज ए मेजर सब्जेक्ट, ठीक है। ये नहीं कि आपने किसी भी सेमेस्टर में अगर बॉटनी सब्जेक्ट रख लिया, कोई स्किल जो कोर्स रख लिया या फिर कोई ठीक है। तो एडिशनल सब्जेक्ट रख लिए तो आप यहाँ पे अप्लाई करोगे नहीं, आपके पास बॉटनी जो है वो तीन साल कंटिन्यू होना चाहिए, कम से कम आपके जो है वो क्रेडिट्स ट्वेंटी फोर क्रेडिट्स होना चाहिए उसमें, यानी आपने जो है वो कंटिन्यू थ्री इयर्स जो है वो हर सेमेस्टर में जो बॉटनी पढ़ी हुई होनी चाहिए, बीएससी विद बॉटनी, ठीक है, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। अगर आपके पास डिग्री एग्रीकल्चर में है तो आप जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे इसमें अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करें अगर हम तो जो पे लेवल इसका रहने वाला है वो मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, thirty five thousand four hundred यहाँ पे पे लेवल इसका रहने वाला है स्टार्टिंग में। उसके बाद आपका जो पे लेवल यहाँ पे सिक्स रहेगा, ठीक है। और जो आप अगर हम बात करें तो लास्ट जो है one lakh and twelve thousand तक आपका पे लेवल जो है वो जाने वाला है, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो 18 से लेकर 27 ईयर्स तक यहाँ पे एज लिमिट आपकी रहने वाली है। अगर आप 18 से 27 ईयर्स के बीच में हो तो आप यहाँ पे अपना फॉर्म जो है वो अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें तो एज रिलैक्सेशन बाकी कैंडिडेट्स को यहाँ पे दी गई है एज पर जो गवर्नमेंट रूल्स, ठीक है। Then यहाँ पे जो सेकंड है जो नोटिफिकेशन आप यहाँ पे भी इसके जो है चेक कर लेना, एलिजिबिलिटी वगैरह सेम ही रहने वाले हैं, ठीक है। बाकी आपको जो मेन मेन डिटेल्स, आपके पास एक और चीज़ है यहाँ पे आपके पास थोड़ा एक्सपीरियंस भी आना चाहिए, ठीक है। जो आपने किसी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट इंस्टीट्यूट में काम भी किया होना चाहिए इस डिपार्टमेंट में, Horticulture Department में, ठीक है। ये चीज़ आपके लिए कंपलसरी है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपने किया हो तो तब भी आप जो है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बाकी इसकी डिटेल्स अगर हम बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि आप जो हो इंडियन सिटीजन होना चाहिए तभी आप इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। मैंने आपको बताया कैसे अप्लाई करना है इसको, और वेबसाइट आपको बता दी है और इसकी लास्ट डेट भी आपको मैंने ऑलरेडी जो है वो बता दी है, ठीक है। Seventh of Jan sorry seventh of Feb twenty twenty four यहाँ पे जो है वो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, ठीक है। Then अगर हम बात करें इसकी एग्जामिनेशन स्कीम्स की, एप्लीकेशन फ़ी की, एप्लीकेशन फ़ी इसके हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। तो इसकी एग्जामिनेशन स्कीम्स की बात करें तो यहाँ पे आपका टायर टू जो है वो लिया जाएगा, टायर फर्स्ट टू टायर आपका एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा। टायर वन में आपको जो है वो टेक्निकल यहाँ पे जो चीज़ें पूछी जाएंगी यहाँ पे आपको मैं बता दूंगा सिलेबस कौन कौन सा यहाँ पे रहने वाला है। जनरल अवेयरनेस आपके लिए यहाँ पे रहने वाले हैं जो उसके बाद general intelligence, reasoning, arithmetical numerical ability, test of Hindi language, ठीक है। उसके बाद सेक्शन बी में आपको सब्जेक्ट क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग पूछा जाएगा। फिर सेक्शन ए में यहाँ पे जो आपका टायर टू होगा, ये आपका फर्स्ट टायर जो है वो तीन सौ मार्क्स, सॉरी यहाँ पे दो सौ मार्क्स का टोटल यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। Then tier two भी यहाँ पे आप देख सकते हो, डिटेल्स में यहाँ पे इसको बताया गया है, ठीक है। जो क्वालिफिकेशन है आपके रिलेटेड पेपर के वो आपको यहाँ पे पूछा जाएगा, इंग्लिश आपको लैंग्वेज और जो है इसके बारे में आपको पूछा जाएगा, ठीक है। आपको दोनों टायर्स को यहाँ पे जो है वो कंप्लीट करने पड़ेंगे। उसके बाद जो क्वेश्चन होगा आपका वो जो है वो बाई दो लैंग्वेज में होगा यहाँ पे, हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा यहाँ पे, ठीक है। इसकी डिटेल्स वगैरह आप जो है वो मेरे telegram channel पे मैं नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड करूँगा, वहाँ पे आप इसके telegram के पे जो डाउनलोड करके इस पीडीएफ्स को आप डिटेल्स में और भी आपके माइंड में अगर कोई भी डाउट है आप यहाँ पे इसको चेक कर सकते हो। अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो आप जो है वो आप लास्ट डेट से पहले पहले अपना फॉर्म जो फिल कर लेना, ठीक है। एज रिलैक्सेशन आप यहाँ पे देख सकते हो जो ऑलरेडी बताई गई है, ठीक है। ये थी इंपॉर्टेंट अपडेट जो आप तक शेयर करनी थी Horticulture Department में जो नई वैकेंसीज निकाली गई हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.